नमशार दोस्तों आप शिवी का बहुत बहुत श्वागते दोस्तों आप शिवी को बता दें कि अगल एक चार दिनों के अंदर आप शिवी की जुनकाल में दो बड़ी दिविशक्तियों का अगमन होने वाले हैं आप शिवी के घर में या दो दिवी शक्ति आने वाली है जिनसे दोस्नों आपशिवी का घर का रूप रेखा बदल जाएगा जीहां दोस्नों यूक हैं तो अब आपशिवी का घर बिल्कुल ही शुर्ग जैसा चमकने वाला है गर परवार में शवी परकार की शमश्याएं शमाप्त होने वाली है जिहां दोस्तों हम आपशिवी को बता दिए कि अगले तीन दिनों का शवी में आपशिवी के लिए मरित काल का शमय है भगवान का दियावा वर्दान है और दो दिवी शक्तियों का अगमन आपशिवी के घर में होने वाले है तो दोस्तों बहुत ये बड़े बड़े चमतकार होने वाले है जिहां दोस्तों ये शमें आपशिवी के जुनकाल में ऐसे खुशकबरी प्राप्त होने वाली है जिने आपने कभी शपने मैं भी नहीं सोचे होंगे और दोसों ये कुश कबरी आपको इतनी जल्दी मिल साएगी ये तो आपने कभी शोचा भी नहीं होगा जिया दोसों हम आप शिबी को बता दें कि गले चार दिनों के अंदर आप शिबी के जुनकाल के वे शपने पूरे होने वाले हैं जिने पाने के लिए आप पिछले कईश मेशे इंतजार कर रहे थे पिछले कईश मेशे मेहनत कर रहे थे और दोसों अब देखिए शमे का पहिया घुम चुका है अब श्वेंग या दो दिवी शक्ति आपशिवी के घर आगर आपके कर्मों का फल देने वाले हैं अगले चार दिनों के अंदर आप शिवी का जीवन बिल्कुली हीरे शिवी किम्टी होने वाला है जिया दोसों हम आप शिवी को बता दें कि आज के इस वीडियो को आप भूल कर भी मिश मत कीजेगा वरना आने वाले पूरा जीवन आप पस्ताते रह जाएंगे और दोसों ये बड़ी खुशकबरी अगर आपके हांस से चले गई तो दोसों आप उने जुनकाल में बिल्कुल ही उमर भर पस्ताएंगे जिया दोसों शादे दोसों ये शमें आपको कौनसे उपाय को करना चाहिए दोसों इन शबी के बारे में हम पूरे ही विस्तार शिवात करेंगे शादे शादे दोसों कुस महत्पून बाते हैं जिनका ध्यान आपको अपने जुनकाल में रखना बहुत यह लाउशक है जो कि दोसों यह दो दिया विद्ध आपको हमेशा शंकेत देते हैं और दोसों आप उन्हें नजर अंदाज कर देते हैं इसलिए दोसों कौनसे शादबहनी आपको अपने जुनकाल में बरतनी है कौनसे बातों का आपको ध्यान रखना है दोसों सारी बातें आपको बहुत विस्तार तरकेशी बताने वाले हैं बश आपका यही कर्तब और दाई तुरहेगा कि आज के इस वीडियो को शुरू से लेकर अंते तक बिल्कुल ही ध्यान से देखिएगा दोसों थोड़ा शाभी मिश मत केजिएगा कि दोसों बहुत शारी जात तक विडियो को मिश कर देते हैं और आगे चलकर उन्हें कोई भी लाब फराप्त नहीं होता है जिया दोसों विडियो में शारी बातें आपकी जुनकाल के लिए बहुत ज़्याद आउश्यक है अगर आप इन्हें अंत तक ध्यान से देख लेंगे तो दोसों हम दावे के शाथ कैश रकते हैं या दो देविदाओं के अशिरबाश या आपकी जुनकाल में किसी भी चीज की कमी नहीं रहेगी कि दोसों आप शुबिक की जानकारी के लिए बता दी के तो दोसों आप शुबिक की जुनकाल में शारे शुमशाई दूर हो जाएंगे शारे श्रंकट आपके जुनकाल से खत्म हो जाएंगे दोसों आप शुबिक को बता देए कि पिछले कई शुमशे आपको बहुत शारी कारियों में तरकी मिली है बहुत शारे आपके कारियों में रुकावटें भी खत्म हुई है जी है दोसों और दोसों कभी कबार आपको यसे गलतियां भी कर देते हैं जिनके कारण आपके जुनकाल से यह देवी दिवता रुष्ट भी हो जाते हैं जी है दोसों दोसों आप शिभी को बता जिन के कारण यह देवी दिवता रुष्ट हो जाते ही और आपको कारियों में नुक्षान उठाना पड़ता है जिया दोस्तों लेकिन दोस्तों इसका मतलब यह नहीं कि यह देवी दिवता आपके उपर प्रशन नहीं है दोस्तों यह देवी दिवता आपके शाया बनकर शात रहता है और यह चाहता है कि आप कोई भी गलती ना करें अपने जुनकाल में आप हमेशा शत्य की राह पर चल कर आगे बढ़ें जियन दोसों इसलिए आपको कई बार इशने कारियों में नुक्षान भी दिये हैं ताकि आप उनसे कोई शीक शकें कि आपके लिए क्या शही है और क्या गलत है जियन दोसों लुक्षान का मतलब है आपको शंके देते हैं जियन दोसों अगर आप उन शंकेतों को नजनराज कर देते हैं तो दोसों आपको मुश्यवतों का शामना करना पड़ता है दोसों आप शभी को बता दें कि आप पिछले कई शुमेशे आप अप पेशानी आपके जुनकाल में आ रहे हैं, अपने जुनकाल में कई तरह की आप अर्चने को देख रहे हैं, मुशिवत आपके शाथ एक नएक नए नए आते ही रहती है, जितना आप मेहनत करते हैं, दोस्तों उतना आपको फल नहीं मिल पाता है, शातिशा दोस्तों हम आप श जिए दोस्तों जितना आप पेशा कमाते हैं उतना पेशा आपके पास रह नहीं पाता है आते हैं तो दोस्तों किशी और कारी में किशी और छेतर में लग जाते हैं जिनसे दोस्तों आप पेशी की बचत नहीं कर पाते हैं जिए दोस्तों अगर आप थोड़े बहुत मुशिल से भी पेशा को बचाते हैं तो दोसों वह पेशा किशी ने किशी बिगन बदाय में खत्म हो जाते हैं जिए दोसों हम जातने कि आपके जूनकाल में बहुत शारी शिजातक हैं जिनको रोजगार कारवार में बहुत शारी अर्चने मुशिवितें और शमश्याइं देखने को मिल रही है जी दो दो सुन लेकिन दोसों हम आप शिवी को बिदा दें कि अब आपको दोबारा वक्त मिलने वाला है जी दोसु और अब शिम आपको कौन सी बातों का ध्यान रखना है कौन शी गलती नहीं करना है ताकि यहाद देवी दिवता आपशे रुष्ट ना हो जाए दोस्तों इसके बारें बात करने वाले हैं दोस्तों हम आपशे भी को बता दें कि आज के बाद यहाद देवी दिवता के श्रबाशे आपके भाग परिवर्टर होने वाले हैं जे दोसों बशे आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है ताकि ये देविदिवता दो बारा आपश के आपसी जो है रुष्ट ना हो जाए जे दोसों हम जो आज के इस वीडियो में आपको बात बताने वाले हैं दोसों उन बातों को आपको अपने जुनकाल में बिल्कुल ही धालने नहीं है ताकि दोसों आपकी जुनकाल में दो बारा कोई भी इशे मुश्यवत ना है जिन से आप अपने जुनकाल में तंग हो जाएं जिने दोस्तों बहुती शरल और बहुती खाश उपाई बताएंगे जो कि दोस्तों आप शिबिकी जुनकाल के लिए महत्पुन है जो यहाद देवी दिवताओं को प्रिशन करेगा और आपको हमेशा शही कारे करने की ओर ले कर जाएगा जिए दोस्तों आप कभी भी अपने जुनकाल में इशे कारे नहीं करेंगे ताकि यह देवी दिवताओं रूष्ट हो जाए तो दोस्तों शारे बात विशेच है इन बातों को ध्यांश देखिएगा इनसे आप अपने घर अपने परिवार को और अपने जिवन काल को बहुत ही बहतर दिशा में लिकर जा पाएंगे तो दोस्तों विडियो को आगे बिलकुल ही ध्यांश दिखिएगा जी हैं दोस्तों आप शिवी को बिता दें कि अब शे आप शिवी की जुनकाल में राजजियों का निर्वान होने वाले हैं तो ऐसे दोस्तों बात कर करके कमेंड बोक्ष में सच्चे मन से जय मालक्षमी जय भुलिनात जरूर लिखेगा दोस्तों माता लक्षमी और भगवान भुलिनात का शिवी को प्राप्त होगा जी हां दोस्तों तो ऐसे दोस्तों बात करते हैं दोस्तों आप शिवी को बता दें कि आपके जुनकाल में कई शारेशे कारण है जोकी अजाने में आप गलती कर देते हैं और आपको नुक्षान उठाना पढ़ता है दोस्थों हम जानते हैं कि आपके अपने ही लोग शत्रू बन जाते हैं जिया दोस्थों कई बार आप अपने ही लोगों परिशान हो जाते हैं आपके बहुत शारी कारोबार में अर्चने आ जाते ही और उन शारी अर्चनों में आपके अपने ही लोगों का हाथ होता है और दोस्तों हम आप शिबी को विदा दें कि या शुमे आप अपने जुनकाल में इन ही बातों का ध्यान रखना है कि कौन से अ आप भला किये हैं, वहीं लोग आपके लिए बुरे शाबित हुए हैं, लेकिन दोस्तों हम जानते हैं कि आपका दिल और आपका भाव बिल्कुरी निसल है, आपके मन में कोई छलकफड नहीं है, आप साफ दिल की इंसान है और हमेशा आप लोग की भलाई के ही बारे में शु हम इनके लिए जरूर करेंगे, और दोस्तों आप कई बार करते भी हैं, जी हैं दोस्तों, शादिशा दोस्तों आपको बता दे कि कई बार आपने दूसरों को खुशी देने के लिए खुद को भी गड़े में भर लिये हैं, और दोस्तों आगे चलकर वो इंशान आपके शा नहीं देखी जब उन्होंने जो बोला हम उन्हों के लिए तैयार उनके लिए खड़े थे लेकिन वही इंशान आज हमको धोखा देती है हमारी भावनाओं की कदर नहीं की तो दोस्तों आशे में आपको बहुत ज़्यादा बुरा लगता है जी है दोस्तों और आप इन्हीं चीजों को देखकर कभी कबार खुद ही खुद ही रोते हैं लेकिन दोस्तों हम आप शबी को बता दें कि आप बिल्कुल भी निराश और बिल्कुल भी मायूश मत होईएगा कि दोस्तों किश्मत आपके शाथ है भगवान की शक्ती आपके शाथ है या दो दिर्दाओं का बाद आपके शाथ है जो कि आपको हमेशा नजर लगाए देते ही कि आप क्या कर रहे हैं दोस्तों आप यकीन मानिए अब शिवी की जुनकाल में जो बड़ी घटना होने वाली है दोस्तों आपके जुनकाल में बिल्कुले खुश्याएं खुश्या होंगी बश आपको आपके शी के ऊपर शी नजर नहीं रखते हैं जिनसे उनका अपमान हो जाये जिनसे उनको हानी हो जाये जी हैं दोस्तों और इन्ही शभी अच्छे शवभाउ इन्ही सबी अच्छे भाउ के गरण या दो दियुदेवताव के उपर बहुत ज़्यादा परशन रहते हLaughing आप गलत भी करती है आप शेह भी करती ही फिर भे यह दो दोडीताओं का शिर्वात आपके शाथ रहता है इनका नजर आपके शाथ हमेशा रहता है अगर आप कभी कभार गलत किशे कोई कारी कर देते हैं तो दोसोंने में आपको हर जाना जिन बातों को आपको फिवार नजर अंदाज भी किये हैं, जिनके कारण आपको मुशुफदों का शामना करना पड़ा है इसलिए दोस्तों आपको अबशेयवख गलति नहीं करनी है, जो आपने अंजाने में की है जो भी आने वाले बात होंगे जिनको आपको ध्यान में रखना होगा उन शबी बातों के बारे में बात करने वाले है यह दोजो आपको बदाएब कि यह शमें आपकी जुनकाल में बहुत ते अच्छी योग कर निर्मान होने वाले है आपके जुनकाल में यो दो दिताओं का शुरबात साथ है तो आपको कौन से शावधानी रखनी है तो दोस्तों आपको बढ़ा दे कि शर्व पर्तम आख मुंद कर आप जिन पर भरुशा करते हैं वो धोका देते हैं तो दोस्तों अब आपको अपने जुनकाल में बश इन बातों का ध्यान रखना है कि जिन लोगों पर आपने बहुत ज़्यदा भरुशा किये हैं उन्हों पर आपको बिल्कुल भी भरुशा नहीं करना है आपको अब पहचानना है कि कौन लोग आपके अपने हैं और कौन लोग आपके पराए हैं कौन लोग आपके मुह पर अच्छे बोलती हैं और पीट पीचे आपके घात करते हैं दोसों इन सबी लोगों को पहचान कर आपको इंशी रिस्ता बिल्कुल ही तोड़ देना है। जिया दोसों अगर आप एशा करेंगी तो दोसों आने वाले शिर्म में आपके जुनकाल में कोई भी गलती नहीं होगी। और दोसों यही लोग होते हैं जो कि आपको बहकाव में लाकर कोई गलत कारे भी करवा देते हैं कई बार आपको फाशाने की भी प्रेतन करते हैं जिन से आपका कारे भंग हो जाए जिन से आपकी शमान में समाज में नाम खराब हो जाए यह बहुत शारिशियों प्रियाज करते हैं जिया दोसों हलांकि कई बार इन्हों ने आपक को नजर अंदाज भी की हैं कि ये श्रमे की ही दोस है ये गरहों का ही दोस है या फिर ये हमारी किशमत में था लेकिन दोस्वों हम आपको बिदा दें कि गरहों की जो इस्तिती है वो हमारे ही करमों के नुशार चलता है जे दोस्वों गरहों की इस्तिती तो है ही हम जिसा करम करते हैं वे इसी गरहों के बीरतती बनती है इसलिए दोसरों इन बातों का ध्यान रखें कि हमेशा आप अपने ही इसी लोगों के शाद गुमे जो कि आपको रुजगार में जो लंबे शमीर से अपशे देखने को मिल रही थी। दोस्व वी अपशे शमाप्त होने वाली है। और आपकी रुजगार फिर शे चलने वाले हैं बहुत ही तेजी शे, जिनलों के पास रुजगार नहीं थी। दोस्तों, उन्य शब्यकोई अश्मे मन चाहिर रोजगार की प्राप्ती होने वाली है। जे दोस्तों, और जो लोग पहले शेह रोजगार में कारिक्रत हैं, ओफिस में आफिर कोई इसाजड जॉब करते हैं, तो दोस्वों आपको बता दें कि आपकी जो भी शेलरी है उनमें बड़ोतरी हो शक्ती है आपके पज़न्ती हो शक्ती है और आपको जो शम्मान है आपको जो ऑफिस में दरजा है आपके जो कारेस्थान पर दरजा है उनमें दोस्वों बड़ोतरी होगे और आपके शारे श शुपते उठाने पड़ रहे थे दोसों उनसे ये श्मित छुटकारा मिल जाएगा और जो भी आपके वैपार के चत्र हैं वो दुगनी तेजी से तरकी के और बढ़ते जाएगा यह दो दिवताओं का शिरबाद है इनके कारण आपके जुनकाल में जो शत्रू आपको शाजिशें रच रहा था दोसों वहाँ अब आपको प्रिशान नहीं कर पाएगा और जो आपको शाजिशें रच रहे थे उनमें वो खुद ही भशने वाले हैं जिया दोसों बस आप शुबी को बता दें कि पिछले केश में से ये लोग बहुत ही जुरदार कोशिश कर रह श्ची हैं दोसों एक बात बता दें कि कभी भी आपको ये जुनकाल नहीं करना है और ना ही आपको बड़े बुजरूं का अपन करना है नारी का आपको हमेशा शमान करना है अपने घर परवार में हमेशा मिल जूल कर आपको चलना है दोस्तों इन शे ये दो देवताओं का शिरबात आपके प्रवना रहेगा ये देवता इन शे बहुती प्रशन रहते हैं तो दोस्तों इन बातों को आप ध्यान रखेगा और दोस्तों इस बात का आप चिंताव मत किजिएगा कि लोग आपको परिशान कर देंगे दोस्तों जो लोग आपको बदनाम करने की साजिसें कर रहे हैं वो लोग अब खुद ही बदनाम होंगे जिया दोस्तों जो लोग शे प्रिश्टा आपको बिल्कुल ही तोड़ देनी है। आपकी शमानों बर रही है शादिशा दोस्तों यह जो शमय है आपको पेशा कहीं अगर निवेश कर रहे हैं तो दोस्तों अगर आप पेशा किसी को दे रहे तो दोस्तों वहाँ पेशा आप बिल्कुल यह मत दिजीगा क्योंकि दोस्तों अगर आप यह में पेशा देंगे त ज्यादा वश्यक हैं कि दूसरों यह इसमे कुछ लोग रोते हैं और आपके शाथ नार्ट करके आपशीर पेशे लेते हैं, लेकिन दूसरों उसके मन में छल की भावना होती है, और दूसरों वह पेशीर आपको देना नहीं चाहते हैं, इसलिए दोस्टों जो विक्ति को आप देख रहे हैं कि ये शायता की लायक है ये शच बोर रहा है तो दोस्टों उनीको देजएगा हलांके दोस्तों इश्मी गणों की जो इस्तती है आपके शाम ने बिल्कुल छली वक्ति आने वाले ही जो की आपशे सहयcha मांगेंगे और इश्मी आपको इशावदान रेना होगा कि दोस्तों आपका जो पेशा है वो फंचशकता है बस दोस्तों इस बात का द्यान रखें तो आई दोस्तों आपको सबसे पहले बता दें कि जो दो देज़ताओं का शिरबाद है वो दोस्तों पहला देवी है धन की देवी मातालक्षमी जिये दोस्तों धन की देवी मातालक्षमी का शिरबाद आप शिरबी के शात रहता है जे दोस्तों आप जहां भी जाते हैं जो भी कारी करते हैं जिनमें भी पेशा लगाते हैं अगर वह पेशा शही होता है तो दोस्तों धन की देवी मातालक्षमी आपके जनकाल में पेशों की बारिश करती है वह पेशा आपको दुगनी चोगनी तरफाश आपको जला जाता है तो दोस्तों आपको अब कौशी गलती नहीं करनी है दोस्तों पहला तो हमने आपको बता ही दिया कि उन लोगों आपको शाथ नहीं रहना है शाथी शाथ दोस्तों आपको बता दें कि अब आपको अपनी जुनकाल में पेशों का विसे ध्यान रखना है पेशे क तो दोस्तों कई ऐसे अस्तान पर खर्च मत केजएगा, जो कि आपके लिए उतना कारगर नहीं है, जितना आप शूच रहें, धोस्तों हमेशा पिसी का जो खर्चा है वो दोस्तों सवही श्व्मी पर ही किजएगा, व्यर्थ के खर्चों में जो इनसान पढ़ जाता है, धनक आपार शंभोनाय बन रही है जिन से आपको लाब मिले जिन से आपका आर्थिक्स दिजिती आपके पेशों की जो शमैश्चा है वह खत्म उजाएंगे जी आँ दोसनुं आप शिबी को विदाते की माताल लक्षमी क श्युरवाश्ची धन के दिवी माता लक्षम के शिरवाशी अब आपके जुनकाल में धनयो का भी निर्मान होने वाले हैं जिन के कारण दोस्तों आपशिवई की जुनकाल में जो भी मुश्यूवत है、 पेशों को लेकर जो भी शमिशाय हैं जो भी घर में बधाएं उत्पन होती है फिशों को लेकर दोस्वों वो शारे बधाएं अब धीरे धीरे कत्म होने वाली है और घर परिवार का महौल आप बहुत ही शिकारत्म होने वाले हैं घर परिवार की लोग आपसी सर्योग में रहने वाले हैं और दोस्वों शाथ रहे करी आप कारियों के किजीएगा कि दोस्नों आश्मी आपके शाहथ माता लक्ष्मी का अश्रबाद है उनका नजर आपके परिवार पर हमे depende कर चलियेगा बस आप शाहथ के बात बात के लाइं किशी finer कि दोसों वो लोग जानते हैं कि आप क्या चाहते हैं और कि आपके लिए जरूरी है और लोग दोसों मतलब से ही आपको याद कर रहे हैं बस इस बात का आप ध्यान रखेगा और परिवार का शाथ आप पिल्कुल ही मत चुड़ीगा दोसों हमारा कहने का अर्थबश यही था शाथे साथ दोसों आप शिवी को बत्या दें कि दूसरा जो देवता है वह है दोसों देवों के देव महादेव का शिरबात पिछले पांच शालों से आप शिवी की जुनकाल में है पिछले पांच शालों से आपके घर प्रिवार पर इनका नजर है जिन के कारण दोसों आ दिवोड की दिव महादेव ने आपकी रक्षा किया है और दोस्वों बहुआ रिखार्श को कैसे हैं लेकिन तोस्वों बहुआ रिखे क्ष़ळ्विक को करने के बाद थोड़ा शाषमें आप अपने देव देताओं के लिए जरूर निकाली गा। कि दोस्तों ये आपके इस्टदेव हैं, ये आपके धन के मालिक हैं, ये आपके वैपार के मालिक हैं। तो दोस्तों इन पर आप बिल्लकुल ही ध्यान दीजиेगा। जी हा दोस् दोसों बिदी बिदान के शाथ आप शमी निकाल कर भगवान भुलेनात की पुजा जरूर कीजीगा। प्राइविट कंपनी में जाना चाह रहे थे। तो दोसों आप शिवी को बिदा दें कि वहाँ पर आपको शबलता मिल सकती है। इनका विशेष किरपा बना रहेगा, इनका विशेष नजर बना रहेगा। दोसों आप शिवी को बता दें कि माता लक्षमी शिर्फ आपके ही जिनकाल में एशा रहष खोलने वाले हैं। इसे आपको धन की शारी शमशाएं खत्म होने वाली है। दोसों आने वाले श्रम में आपको काश्मिक धनला की प्राप्ति होने वाली है। जी हां दोसों आप शिवी को बता दें कि आपके अच्छे कर्मों के कारण, आपके अच्छे शुभाव और आपके अच्छे श्रद्धा के कारण या दो देवी देवता आपके जिनकाल में हमेशा प्रेशन रहते हैं। जी हां दोसों, श्रातिशा दोस्तों आपको बता दें कि मातालक्षमी उनके जिनकाल में रुष्ट हो जाती है, जो अपने घर में पती पतनी आपश में लडाई करते हैं और हमेशा पती अपने पतनी का अपमान कर देते हैं। जाती है कि घर में कभी भी आपको इशी होहला का महल नहीं करना है, ना ही लडाई जगरा करना है। जो भी कारी कर रहे हैं मातालक्षमी का नजर आपके शाथ है, तो दोसों कभी भी भूल कर भी आप और अपमान मत किजेगा, इनसे मातालक्षमी रोश हो जाएंगी। और दोसों कई बार मातालक्षमी भी आपके जुनकाल में औरत की रुप में आशकती है, तो दोसों इस बात का ध्यान रखिएगा, अगर आप ये गलती आगे शे जाने जाने में करेंगे, तो दोसों आपकी जुनकाल के लिए बहुत बड़ा मुशिवत का ये कारण बनेग तो दोसों इस बात का ध्यान रखिएगा, अगर आपको कोई औरत, कोई इस तरी एशा हो जो जुरुत मंद हो, जो आपसे सयुग मांग रही हो, तो दोसों उनका आप जरूर ही सयुग कीजिएगा, कभी भी किसी औरत को ठगने की आप कोशिश भी भूल कर भी मत कीजिएग दोसों ये आपके जुनकाल में मातालक्षमी की प्रिक्षा हो शुकती है, दोसों आपको अपने जुनकाल में एशी बातों का ध्यान रखना है, इसे दोसों धन की दिवी मातालक्षमी बहुत ही ज़्यादा प्रशन होती है, और धन में जो दिक्कत आती है, धनाने में जो जो पेश्चे की समयश्याय बढ़ने लगती है रोजगार की जो शमयश्याय बढ़ने लगती है दोसों इन्हें शभी के कारण होती है तो दोसों गर आप इन बातों को ध्यान रखेंगे तो शारी ये बधाये खत्म हो जाएंगी रोजगार की प्राप्ति होगी और पेशों क दिकत जो आपके जुनकाल में चलती है वो जडशे ही शमापत हो जाएंगी तो दोसों आपको क्या करना है कि औरत का शमान करना है जिहां दोसों तो दोसों इस बात का आपको विशेर ध्यान रखना है शाथिशा दोसों हम आपको बता दें कि महादेव आपशी कभी-कभी रखें और दोसों अगर आप महादेव यानि शिविके मंदिर में कभी भी जाते हैं कभी भी उनके जुनकाल में आप हाजरी लगाते हैं तो दोसों वहाँ पर कोई भी खाली बेठा दिख जाए तो दोसों ने आप परशाद को अवश्य खिलाईएगा दोसों इंशी आपक आपके ही अंदर बेठा रहता है जी तो अगर आप उन्हें परशाद खिलाएंगे तो दूसरों आपके मन आपके हिर्दे परशन होगी तो महादेव या आप शीप परशन होगी बस आप इस बात का धिन रखें दूसरों बात बहुत ज़्यादा मैट पून और बहुत ज़्य कोई बी गरीब मज़दूर हो जो दोस्तों इशाव्यक्ति है जो अपने डेली के कारेकर के पिशचिक माता है और अपना जीवनयापन करता है उनको जो इंशान परिशान करता है उनके उपर महादेव का किरपाडिश्टी कभी भी नहीं होता है जो दोस्तों इस बात क्या जुनकाल में खाते हैं तो दोसों उनकी जुनकाल में महादेब की किरपरादिश्टी हमेशा मिलती है उनको भले ही थोड़ा शाष शमय लगता है लेकिन दोसों उनको अपने जुनकाल में बड़े ही शुपलदाओं की प्राप्ति होती है जिया दोसों और वो जीवन भर अप अपने जुनकाल में जो भी एशे लोग हो जो एशे गरीब मजदूर हो अशाय व्यक्ति हो उनके उपर अरत्याचार नहीं करना है और अगर आप देख भी रहे हैं तो दोस्वों उन्हें देख कर आप भागेगा मत जी है दोस्वों इनसे भी महादिव बहुत ज़्यादा प कियेगा कि अगर आप इशा करेंगे तो महादेव की नजर महादेव की किरपादिश्टी आपके शाथ है इन्हें नजरिंदाज करने से दोस्वों आपको दोश लगेगा इस बात का आप खास दियान रखें महादेव चाहते हैं कि आप उन लोगों की मदद करें जो आपके आपके शामने अत्याचार कर रहें तभी तो आपके शामने वो किशी और का अत्याचार कर रहे हैं तो दोस्वों आपको बश भागना नहीं है बश आपको भगवान भुलनात आपके शाथ है यह शमच कर आपको उनकी मदद करना है जितना आप शोश के दोस्वों बश जर मोड कर नहीं भागना है जो अगर कोई व्यक्ति किसी गरीब और मजदूर का मज़ाग उड़ाता है तो दोसों उन्हें आपको शबग भी शिव खाना है कि ये बिल्कुल ही गलत बात है या फिर जो आप से होश के आप है शी बातों का परियोग कर सकती हैं जो कि उनके चाहता के लिए हो और वो लोग उनकी जुह मजाक न उड़ाए तो दोसों गर आप एशा करेंगे तो दोसों आप महादेव की नजरों में हमेशा ही उच्छ अस्थान की प्राप्ति करेंगे और महादेव हमेशा आपको शारी कारियों में शुफलता दिलाएंगे जी हैं द प्रशन रहते हैं चोटे बर्चों के अंदर हमेशा भगवान का वाश होता है जेतों कुछ लोग अपने जुनकाल में माता-पिता को परिशान करने करते हैं जेतों माता-पिता की आग्या का पालन नहीं करते हैं उन्हें तकलीब देना चाहते हैं जो लोग अपने जुनका जो आपको भूल कर भी नहीं करना है अपने जुनकाल में जे दूसरों अब आपको कौनशी बातों का और ध्यान रखना है दूसरों कभी का बार कई लोग किन्रों का अपमान भी कर देते हैं जे दूसरों किन्रों को अपने कलत सब्दों का प्रियूग करके उन्हें कलत बात दोस्तों बश यह जब बहुत बड़ी गलती होती है दोस्तों जो किन्नर होते हैं खुद नहीं बनते हैं दोस्तों उन्हें भगवान बना कर भेजते ही और भगवान की बनाई हुई चीजों पर अगर आप हाशेंगे भगवान के बनाई वी चीज़ों को आप मजाग उड़ाएंगे तो दोस्तों ध्यान रखेगा कि भगवान भी आप शी नाराज हो जाएंगे और भगवान भी आपको इशे कार्जिं को देंगे जिन से आपको नुशान हो जाएगा तो दोस्तों आप इस बात के ध्यान रखें जियान दोस्तों शादे शाद अगला जो बात है दोस्तों है बेजवान जानवर और पशु को मारना पिटना जियान दोस्तों बहुत शारेशी लोग हैं कि बेजवान जानवरों को परिशान करते हैं जी दोसमों इसे शनिदेव का परकोप लगता है। जीहान दोसमों आप शवी को बता दें कि इन शे शनिदेव की जो बादाएं हैं वो वेक्टिकिजुनकाल में आती है और बहुत शारी मुशिवत उनकी जुनकाल में चारों तरफ 시 गिर लगते हैं। ये दोसों काम बनते बनते बिगड़ जाते हैं, जो लोग इन शबी बातों को लेकर शावधा नहीं रहते हैं, जो लोग इनने दानदाज करते हैं, दोसों उनके जुनकाल में शनिदेब की कभी किरपा दिश्टी नहीं रहती है, दोसों तो दोसों आप शबी को बता दें कि अब आपको प्रिंजनकाल में अगर आप इशा कर रहे हैं तो दोसों इन शवी को आपको भूल कर भी छोड़ देना है दोसों अगला जो बात है वो बहुत ही शरल है दोसों ध्यान स्री सुनिएगा दोसों इन शवी आपको काफी धनलाब होगा हर छेतर में काफी तरकी आपको देखने को मिलेंगे दोसों आपको शौमवार के दिन दूद शौमवार के दिन कच्चे दूद में जल मिलाकर शुवलिंग के उपर अरपित करना है जे दोसों इस ये महादी बहुत ज़्यादा प्रिशन होते हैं और ये बात हमने आपको पहले भी बताए हैं जे दोसों आपको क्या करना है कि जो भी आपके जुनकाल में होशके दोसों शौमवार के दिन आप गरीब लोगों की सहायता जरूर कीजेगा दोस्तों खास इस बात के दिन रखे हैं जो भी मंदिर के शामने गरीब लोग बेटे होते हैं उनकी सहायत अगर आप करते हैं तो दोसों भूले नात और शनिदेब दोनों ही इनसे प्रेशन होते हैं इनसे जो व्यक्तिर जो चाह मंदिर में लेकर जाते हैं उनकी एक च्छा पूरी हो जाती है जियां दोसों तो अगर आप कभी मंदिर जाएं तो दोसों इस बात के दिन रखें कि वहाँ पर बेठें जो भी विखारी हैं जो भी लोग हैं उनको आप दान पून जरूर कीजेगा शाथे साथ दोस्तों आपको बता दें कि घर में माता लक्ष्मी का वाश करने के लिए धन की वर्षा करते नेने के लिए धर हमेशा आपके घर में आते रहें दोस्तों इनके लिए आपको कौँशे बातों का ध्यान रखना है कौँशे कारें को करना है दोस्तों आप शिवे को बता दे कि आपको प्रती दिन शुभा जल्दी जगना है और जगते हुए ही शुरुदेव को जलर रपित करना है इसी दोस्तों जल्दी ही जो लोग नोक्री की चाहर रख रख रहे हैं दोस्तों उनको नोक्री मिलेगी और शंभणाये आपकी जुनकाल में बढ़ने वाली है नोक्री को लेकर और शार्ष साथ दोस्तों शुकरवार के दिन आपको माता लक्षमी के भी पूज़ा राचना करने हैं और माता लक्षमी का आपको मंत्र ओम भूर भुवश्वाहा इस मंत्र का आपको जाप करना है मन शेक 108 बार आपको उज़ाप करना है और दोस्वों माता लक्ष्मी को अपने शारे दुख देवधाईश चुनाने है दोस्वों आपके शारे कष्ट आपके शारे अर्चने श्रमाप्त हो जाएंगी तो दोस्वों इन बातों का आप धियान रखिएगा फिर मिलते हैं नई वीडियो में तब तक लिए आप शुबी का धन्यवाद आप शुबी का दिन शुब हो मंगल मैं हो